हेडिंग क्या है गुलिय धर्पन के वकरता-3 ने आर तता फोकस दूरी यानि चोटी एफ के महाद संब्स वकरता तिर्जय और फोकस दूरी के बीच आप लोग 10 वे पढ़े होगे किसी भी गुलिय धर्पन के फोकस दूरी इसके वकरता-3 जय की आदि होती है पढ़ है इसको प्रूब करेंगे, क्या करेंगे वहाँ आप लोग रटे थे और यहाँ क्या करेंगे, प्रूब करेंगे क्योंकि अब 12 में आगए हैं आप लोग क्या आगए हैं, समझो है वहाँ सिर्फ बताया जाता है, यहाँ प्रूब किया जाता है तो चलो start कर दें नहां मनेगा बोलना यार तो चलो शुरू कर दे तो बाभु जनेरली दो तरह का दरपन होता है कितने तरह का एक होता आवतल, एक होता उट्व आवतल वला के लिए हम प्रूब कर देंगे उट्व वला को कैसे जल्दी खतम करते हैं。」 एक टोम सिरुफ करते हैं, दूसरे का, नहीं करते हैं. तो चले स्टाइत करें. इसलिए हम पहला कौन ले रहा हैं। तो देखने इसके लिए हम क्या की कहा तल दर्पन मने हैं? कौन दर्पन? ये इसका मोख्याक्षा है? कौन आक्षा है अब सोचए एक प्रकास किरण ऐसे मोख्यक्ष के समानतर होके आया और दर्पन से टकरात ये कहां से गुजरेगा देखो फोकस से गुजर रहा है कहां से गुजर रहा है ये क्या है इसका वकरता के अंदर है कौन के अंदर ये कौन केंदर है वकरता केंदर है ये क्या है फोकस ये क्या है ध्रोग पता ही होगा चलो आप सुरू हो जाए त्यान से देखना बावो एक परकास किरन बताओ मुख्यक्ष के समांतर हो कि आयात किरन की नियम से अब क्या पड़े हो कहां गुजरेगा तो देखो मुख्यक्ष के समांतर हो क्या अजाय से गुजरा बोलो जिस बिंदी पर टकर आया और अगर आभी लंग खीचना है तको पता होना चेह सी से खीचते है किस से बोलो क्लियर है अचए यह धुरूब से फोकस का जो दूरी है तो क्दूरी चोटी बोलो केलियर है बोलना यार अब हम कुछ पूछेंगा जवाब दोगे सच में अच्छा यह अभी लाम है या नहीं एक प्रकास किरेंगे इधर साया मान लो थीटा कौन बना कराया कितना कौन तो बोलो जो परावर्तित हुए कितना कौन से थीटा कौन से यानि कंफर्म आपका कहना है कि अगर यह थीटा है तो यह भी थीटा ही है सच में अच्छे एक चीज़ बताओ दो समांतर रिखा है ऐसे काट दिये ऐसे तो बोलो यह अगर थीटा दिये कितना कंफर्म मानते हो अभी तुरंद बोलें कि यह प्रकास किरेंगे समांतर है बोलना यार तो देखो ज यहा है बोलो यहां total कितना कौन टू थीटा तो बोलो यहां पर कितना कौन तू थीटा सच में बोलना कुछ गलती नहीं करवादिनाम से इतना मान रहा हो तो फीगर हो गया समझ माया कि नहीं आया तो चलो अप्रूब करना शुरू करते है इस्टार्ट कर दें एक तिरबोस दिख रहा होगा? यहां पर L C M दिख रहा तिरबूज? कौन तिरबूज? धेह ऑब-ब क्या? तिरबूज L C M से किसे? L C यह तिरबूज दिख रहा? L C M तिरबूज से हम जो है टान थी टा ले रहे हैं क्या ले रहे हैं? बोलो कौन ले रहे हैं टांग खीटा बोलो टांग खीटा वरावर क्या L M बाइ खीटा कसामने ले ये P और ये B बोलना तो L M बाइ M C C M नहीं M C हमेशा कोफिश करो उदार से ओ नहीं समझे हमेशा कोफिश करो धरूब के तरफ से ओ इधार समझ जाओ, क्लियर है, तो बोलो LM भाई, LM भाई, MC, क्लियर है, LM भाई, MC, क्लियर है, अब ज़रा सुनने कुछ सुस करना, ठीक है, बहुत खतरनाक चीज बोल रहा है, ठीक, जनरली, आप्टिक्स हम लोग कभी भी अगर पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, तो न्यूटन ददा का कहना था, कि आप्टिक्स में तभी तुम कुछ समझ पाओगे, जब तुम लोग कोई चीज को बढ़ा करके देखोगे, बोलना यार, क्योंकि छोटा सरूप में तब को द देखेंके लिगा पाया, क्योंकि आप्ट अबैजन करो, ये है तो सोचो झारा सा, इसका वपरता के अंदरी ये है, फोकस ये है और प्रकास किरन देखो ज़्यादा उपर से जोड़ा ऐसे करके आया, अब imagine कर नो यह प्रकास आया तो यह ऐसे जाएगा फोकस, ठीक है, अब imagine करो यह मुख्यक्ष के समानतर होके गया, यह कहां से जाएगा फोकस से, अब सोचो जरा से यह जो कौन बनेगा, कितना छोटा छ चोटा एक यह दो डिगरी कि उससे भी छोटा मांस क्लिए रहा है लिए दिमायग में सिट कर लो जो भी कौन हम लोग optics में लेंगे उसको क्या मानेंगे चोटा कौन क्या मानेंगे और जब कौन का मान बहुत चोटा ऊजया दखना साइन थीटा रहे कौन थीटा या टेन थीटा रहे तो उसको हम लोग सिर्फ थीटा माल लेंगे क्या माल लेंगे दिमाग में सेट हुआ साइन थीटा या टेन थीटा को हम क्या बोलेंगे लेकिन अगर कॉस थीटा रहे तो उसका वेल्यू वन माल लेंगे किके लगवक जीरो गबरावर और कॉस जीरो को बैलियू वन होता है दिवाग में सेट हुआ लेकिन यादर रहे हैं साइन फिटा या टैन फिटा का वैल्लिय अगर बहुत कम रहे है जो फिटा उसी को बरावर मानने बोलो क्लियर है आरा समझ में में बाद तो चलिए ध्यान से देखिए यहां क्या थीटा का मान। थीटा का बहुत कम है बहुत कम है तो बोलो जी टान थीटा लगभग बराबर इसलिए बोलिए टान थीटा ले यह थीटा बोलो एलेम भाई समीकरन को दिक्कत इसी पकरार इसी पकरार तिर्भूज क्या एक दोको तिर्भूज एल एफम देख रहा होगा क्या देख रहा होगा देख रहा है तिर्भूज एल एफम से कौन तिर्भूज से बोलो यहां टान थीटा निकाल रहा है टान बोलो कितना एलेम भाई एम एफ एलेम भाई क्या सही है बोलना यार चुंकि बोलो turn 2 theta बरावर लगबग 2 theta क्यों समझी रहे हो इसी लिए बोलो turn 2 theta लिखें और 2 theta बरावर क्या ln by बोलो क्यलिए रहे तो theta बरावर 2 इदर ले जाएंगे तो theta बरावर ln by 2 बोलो थीटा बरावर ln by 2MF समीकरन 2 समीकरन अब जरा समीकरन 1 का LHS देखो और समीकरन 2 का LHS देखो और जब LHS बारावर तो RHS भी तो हम लिखे समीकरन 1 तथा 2 से समीकरन 1 तथा 2 से तो जब LHS बारावर है तो RHS बारावर होगा तो समीकरन 1 का LHS क्या है L by अगर थोड़ा बहुत भी समझदार रहे तो बोलो एमसी बराबर कितना टू एमसी बराबर सही है कनफर्म परंतु क्या अच्छा बतों एमसी क्या अब जड़ा समझना ध्यान से एम से सी का बात करें या पी से सी तक का बात करें बात तो बराबर है चुकि यह इतना छोटा गैप ही सिर्फ लंब लगे तिरबुच जैसा लगे इसलिए लिए नहीं भी लेते तो आपको क्या वास्ता में देखके लगता है कोई अवतल दरपन अवतल दरपन है लगेगा कैसमतल यानगी सीधा ही दीखता है तो इसलिए यह जो गैप है बहुत कम रहता तो बहुत क्लीर है अरा समझ में तो दिमाग में से ट करलो एम से सी का दूरी बोले या पी से बात बराबर है बात तो बोलो एम सी लगबाद किसके पी सी के MC लगवा PC का वैल्यू कितना है PC का वैल्यू बोलो PC का वैल्यू माइनस R परकास इधर जा रहा है हम इधर आए उल्टा गए ना तो किसी लिए भावो ये पलस मैनस का दियान देना नेतिनी मेरिकल समय बहुत गलती होगा ट्रिक तथा क्या बोलो MF क्या MF को लगवग PF बोल सकते हैं और PF बरावर नहीं में स्वासत देख लो PCF कितना माइनस F इसलिए बोलो ये यहाँ पर कितना बरावर 2 इंटो माइनस F बोलना यार माइनस से मानस गया R बरावर 2F ठीक है या F बरावर तो यहीं तो प्रूब करना चाहते हैं क्लियर है मुश्किल लगा एक को जरा सक तो यह आवतल के लिए हमने कर दिया आवतल के लिए आप लोग को किस के लिए करना है उत्तल दरपन के लिए दू नम्मर वाली आप लोको क्लिक करना है फिगर क्लियर कर दें थोड़ा बोलो जी एक परकास किरन ये मुख्यात के समांतर हो के गया तो ये ऐसे जाएगा जैसे लगेगा फोकस से आ रहा है बता यहां पर अभिलम डालना तो सी से खीच दिए ये अभिलम होगे नॉर्मल ब इचार थीटा को मनाकर आपतीत हुत परावर्तित भी हों भी हों थीटा को मैणा कर पड़े होंगे दो समंतर रिखाकर एसे काटें ने ये थीटा ये भी थीटा बोलो यार जरा ध्यान से देखो ये और ये समंतर है ऐसे देखो काटे है बोलो ये थीटा दिया कितना सही बात है ये और ये समंतर ऐसे काट दिये बोलो ये टू थीटा दिये कनफर्म यहां से यहां तक दूरी आफ और यहां से यहां तक बोलो clear है figure समझ में सब को आया confirm hint देदें hint देदें सुनो hint आप से लेके कहां से लेके यहां से लेके यहां तक दम same to same copy paste कर देना same to कुछ change नहीं होगा सिर्फ एक change होगा खली यहां minus और यहां minus नहीं लगाना दोनों क्या होगा दोनों पलस लगाना नहीं है मैंने माइनस लिखना ही नहीं ठीक उस तरह बें कटिये गया यहां यहां आगा clear है मनला एक तरह से मानलो copy paste करना लेकिन हम नहीं चाहेंगे आप लोग देख देख के उतार लीजे figure है figure बनाए और figure बनाए आप खुद से दिमाग लगा के solve clear है चलिए